कि arthritis की समस्या अगर बहुत गंबीर है और डॉक्टर आपको कोई ये कह रहा है कि जी operation करा लो तो हाथ जोड़ कर कहता हूँ operation तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में है उससे भी ज़्यादा खराब हो जाए इस हिंदुस्तान के भूतपूर प्रधानवंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेई ने दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर से operation कराया था नहीं कराया special chartered plane भेजकर अमरीका से उस डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत्र और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया सिर्फ वील चेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले से ज़्यादा तकलीफ में हूँ तो आप मत करिए फिर आप बोलेंगे जी क्या करें डॉक्टर बोलता ओपरेशन मत करें बोलते हैं चूना खाईए चूना चारिये हैं अमलता को कम करता है ज्यादा अमलता बढ़े तो अर्थराइटिस होता है तो चूना खाईए खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में छाच में, पानी में, जूस में, और एक दिन में, अर्थुराइटिस के पेशन्ट दो ग्राम खा सकते हैं, स्वस्था आदमी तो एक ही ग्राम खाए, चुना खाई, मैंथि दाना लीजिए, चारिय है, और सबसे चारिय चीज जो है, वो है हार सिंगार का पेड, हार सिंगार देखा है, परिजात, हार सिंगार, छोटा सफेद रंग का एक फूल आता है, और केसरिया डिंडी होती है, सफेद फूल और केसरी अडेंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रात रानी भी कुछ लोग कहते हैं हार सिंगार कहते हैं ये पेड़ के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा चारिये माने जाते हैं जो भी आउशदियां तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं चार-पांच पत्ते पीसिए पीस कर पानी में डालिए खूब उबालिए पानी इतना उबालिए कि थोड़ा कम हो जाए आधा रह जाए फिर थंडा कर लीजे फिर वो ही पानी चाय की तरह से चुसकियां ले लेकर सबेरे खाली पेट पीजे मैंने ये देखा है गंबीर से गंबीर अर्थराइटिस पेशन को हफते दस दिन में ही रिलीफ कर देता है तो ये कहीं भी मिल जाए नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुडवांचरी में है तो आप थोड़े पौधे बटवा दीजे सब अपने घर में लगा लें गंबले में हो जाता है आसान और कुछ खाली स्पेस है तो जरूर क्यों ये हर घर में रहे पेड कारण क्या है कि आज अर्थराइटिस ही अर्थराइब ग्वादिस ही